हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज हम सीखिने दुस्तों कि कैसे हम MSX में किसी भी फॉर्म को क्रियेट कर सकते हैं ओके फ्रेंड्स, तो आप देख रहे हैं कि मैंने आपके सामने एक टेबिल को ड्रॉ कर रखा है जिसमें कि मैंने दुस्तों कुछ इंफोर्मेशन ले रखी हैं जैसे कि रॉल नंबर, नेम, फादर नेम, फोन नंबर, स्टेट और यहां पर हैं उनके फोटो अगर दुस्तों आपको टेबिल बनाने नहीं आती है तो मेरे दुस्तों उसकी वीडियो बना रखिए आप सिंपली जाकर उसे देख सकते हैं तो यहां से हम जाएंगे क्रियेट में और यहां पर आपको ओप्सन देखेगा फॉर्म्स का तो सिंपली हम यहां पर क्रियेट करेंगे फॉर्म पर डबल क्लिक तो आप जेकेंगे कि यहां पर आपका आपका ओटमेटिक एक फॉर्म्स क्रियेट हो जाएगा ओके फैंड्स यह लॉफ फॉर में दुस्तु बाई डिफॉल्ट आता है और जैसी आप यहां से नेस्ट पर क्लिक करेंगे नेस्ट रिकॉर्ड पे तो आपका एक के करके रिकॉर्ड यहां पे सो होने लगेगा अगर आपको यहां से बिलकूर फर्स्ट रिकॉर्ड पे जाना है तो आप क्लिक करेंगे फर्स्ट रिकॉर्ड पे तो आप यहां पे फर्स्ट रिकॉर्ड पे आ जाएंगे अगर आपको सबसे लास्ट रिकॉर्ड पे जाना है तो आप क्लिक करेंगे लास्ट रिकॉर्ड पे तो आप यहां पर last record पर आ जाएंगे ओके फैंट पर दूस्तों हमें सीखना है कि हम form कैसे बनाएं तो यह और form तो दूस्तों हमारा by default आता है तो इससे यहां से हम कर देंगे close और यहां से कर देंगे no और फिर से जाएंगे create में यहां से select करेंगे blank form को तो आप देख रहें कि यहां पर हमारा blank form आ चुका है और यहां से हम जाएंगे view में और यहां से करेंगे design view तो आप देख रहें कि यहां पर हमारा design view open हो चुका है और यह है हमारी field जो जो field हमें दूस्तों table में ले रखी है तो यहां पर हम सिर्फ से पहले add करेंगे roll number को तो simply हम यहां करेंगे double click तो आप देख रहे हैं कि यहां पर roll number आ चुका है और फिर बार ही हमारे name की फिर father name, phone number, state, events और end में आएगा हमारा photo तो हम photo कर लागे दोस्तों adjust कर लेंगे अपने इधर के side और इसकी size को दोस्तों कर देंगे थोड़ा हमारा इंक्रीज लोगे friends, अब दोस्तों करते हैं roll number को select और यहां से कर देते हैं थोड़ा हम इसे adjust इस name को भी कर लेते हैं जरेके side adjust अब जाएंगे दोस्तों यहां से हम controls में और यहां select करेंगे अपना button option यह option दोस्तों हमारा बहुत ही important होता है तो simply हम करेंगे इस पर click और यहां पर लागे अपने एक button को create कर देंगे और इसना काम होगा दोस्तों हमारा record navigation में find nest करने के लिए मतला हमारे next record को find करने के लिए तो यहां से select करेंगे go to the first record जैसे हम इस पर click करेंगे तो हम दोस्तों अपने first record पर पहुत जाएंगे तो यहां से next यहां से भी कर देंगे next और यहां से finish तो अब देख रहे हैं कि यहां पर हमारा logo बनके आचुका है अब फिर से करेंगे अपने button पर double click और यहां पर एक और button कर देंगे create और इसका काम होगा मा दूस्तों go to the next record अपने next record पर जाने के लिए और यहां से कर देंगे next यहां से भी next और यहां से finish अब इसे लागे यहां पर simply कर देंगे अब एड़ेस्ट फिर से करेंगे एक और box को create और यहां पर जाने record navigation में और यहां कर देंगे go to the previous record और यहां से next यहां से भी next यहां से finish और फिर से करेंगे यहां पर एक और box को draw और यहां select करेंगे go to the last record को और यहां से next यहां से भी next और यहां से finish और इन सब को एक adjust कर देंगे और यहां पर करेंगे core box को create यह होगा हमारा new record के लिए तो उसके लिए जानगे यहां से record operation में और यहां से कर देंगे add new record और यहां से next और यहां से next और यहां से finish तो अब देख रहें कि यहां पर हमारा new record के लिए आ चुका एक button और यहां से इस button वाले option कर देंगे और यहां close और इन सब को हम दोस्तों कर लेंगे अपने हिसाब से adjust और इस new record को कर देंगे हम थोगा साइस की size को increase अब हम यहां से जाएंगे फिर से views में और यहां से चेक करेंगे अपना form view तो आपका form दोस्तों कुछ इस तरह दिखाई देगा जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपका अगला record आता जाएगा और जैसे आप दोस्तों इस पर click करेंगे तो आपका first record आ जाएगा और इस पर click करेंगे तो आपका सबसे last one record आ जाएगा अगर आपको नय record add करना है तो आप simply इस पर click करिएगा और अपनी information यहां पर simply दे सकते हैं मैं देता हूं यहां पर row hit और father name में कुछ भी देते हैं x, y, z और हाँ पर phone number 12345678910 और state में आज हम select करेंगे drop down से उत्तर पर्देश अब बार यह हमारे photo लगाने की तो यहां पर करेंगे double click तो यहां पर करेंगे add पर click और जहां भी आपर दोस्तो फोटो से वो आप simply वहां से इसे कर लिएगा select और यहां से open और यहां से इस image को कर लिएगे select और यहां से ok तो आप दिखेंगे कि आपकी वाली image यहां पर आ चुकी है अब आपको फिर से नय record करना है तो यहां पर simply click करेंगे add record पे तो आप यहां से अपना record को add कर सकते हैं अगर आपको इस form में कुछ और भी editing करनी है तो यहां से आप जाएंगे फिर से design view में और यहां पर आप अपने हिसाब से अपने records को change कर सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो बस इतना ही था अगरे दोस्तो आपको वीडियो पसंद आयों तो वीडियो को लाइक करें चैनल को subscribe करें and have a nice day